सभी साथियों को मेरा जोहार। आज का वीडियो में बात करने वाले हैं direct admission in polytechnic college के बारे में। बहुत सारे बच्चे लगातार ये सोचते रहते हैं कि किस प्रकार से हम डायरेक्टली एडमिशन्स ले सकते हैं किसी भी एक अच्छे कॉलेज में, जहां पे आपको फुल सपोर्ट मिले पूरे डिप्लोमा करने के लिए और साथ में वहां पे हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट की गारंटी हो, ठीक ना। तो पूरा वीडियो को देखने के बाद में आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। आप जो भी हेल्प चाहते हो, जो लोग लगातार हम लोग को इंस्टाग्राम, टेलीग्राम या फिर व्हाट्सएप में मैसेज करते हैं अपने क्वारीज़ को लेकर, सभी का उत्तर इस वीडियो में मिलेगा, चाहे वो फ़ी के रिगार्डिंग हो, एडमिशन्स के बारे में हो, ब्रांच के बारे में, सब चीज़ के बारे में। पूरे वीडियो को देखिएगा, साथ में लाइक करके अपने हर एक दोस्त तक शेयर कीजिएगा जिनको भी डायरेक्टली एडमिशन चाहिए। देखिए, पॉलिटेक्निक का एडमिशन झारखंड में करने के लिए दो कंडीशंस होता है। एक होता है कि आप पॉलिटेक्निक की एग्ज़ाम को दिए, एग्ज़ाम देने के बाद में काउंसलिंग करके पार्टिसिपेट करके किसी एक कॉलेज में नाम लिखवा ले रहे हैं। एक होता है कि किसी कारण से बच्चा का एग्ज़ाम छूट गया, मतलब एग्ज़ाम का फॉर्म नहीं भर पाए, वो इस बार एग्ज़ाम नहीं दे पाए, या फिर एग्ज़ाम दिए उनका अच्छा नंबर नहीं आया, अच्छा रैंक नहीं आया, जिस कारण से उनको उनका जिस ब्रांच में उनको इंटरेस्ट, जिस फील्ड में उनको इंटरेस्ट है, वो चीज़ नहीं मिल पाएगा, वो बात ये जानते होंगे। तो वैसे दोनों बच्चे के लिए क्या ऑप्शन बचता है कि किसी कॉलेज में आप डायरेक्टली पेमेंट से भी एडमिशन्स ले सकते हो, बट वो कॉलेज क्या होना चाहिए, या तो प्राइवेट कॉलेज होना चाहिए झारखंड में, या फिर आपका पीपीपी मोड का, मतलब सरकारी कॉलेज जो बताता हूँ मैं हमेशा इसके बारे में, नहीं जानते हो पीपीपी मोड के बारे में तो मेरे चैनल पर बहुत सारे वीडियो अपलोडेड है, जाके आप चेकआउट कर सकते हो। बात करते हैं किस प्रकार से यहाँ पे एडमिशन्स होता है। तो मैं प्राइवेट के बारे में बात बिल्कुल नहीं करने वाला, क्योंकि हर एक कॉलेज के प्राइवेट से मेरा एक अच्छा संबंध बना हुआ था, किसी को हम अच्छा किसी को हम बुरा नहीं कह सकते हैं, नहीं हम किसी में एडमिशन भेजेंगे, नहीं किसी में नहीं भेजेंगे, ऐसा बात नहीं। प्राइवेट के लिए मैं नहीं कर सकता हूँ। जहाँ तक बात है सेमी गवर्नमेंट में, तो सेमी गवर्नमेंट में मैं खुद ही पढ़ा हूँ, तो मैं वहाँ पे अच्छा से काम कर पाता हूँ। हर साल मैं लगभग पंद्रह बीस बच्चों का एडमिशन करवाता हूँ, जिसमें बच्चे खुश हैं और आज अच्छे अच्छे सेमेस्टर्स अच्छे से ब्रांच में पढ़ के अच्छा अच्छा नंबर भी ला रहे हैं, और वो खुश से जानते हैं कि कॉलेज उनको अच्छा दिलवाए थे। हम बात कर लेते हैं कि कौन कौन सा ब्रांच में मैं एडमिशन करवा सकता हूँ। ब्रांच बात करेंगे तो सिविल इंजीनियरिंग में करवा सकता हूँ, मैकेनिकल में करवा सकता हूँ, इलेक्ट्रिकल में करवा सकता हूँ, माइनिंग में करवा सकता हूँ, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में करा सकता हूँ और एक ऑटोमोबाइल में करा सकता हूँ। ये सब जो ब्रांच में अगर आपको इंटरेस्ट है कि आपको एडमिशन चाहिए, आपका फाइनेंशियल सपोर्ट अच्छा है घर से, आप चाहते हो रिजल्ट अच्छा हुआ ना हुआ, एग्ज़ाम दे पाए ना दे पाए, हमको डायरेक्टली एडमिशन चाहिए, तो उसके लिए डायरेक्टली मेरे से संपर्क करना होगा। मैं डायरेक्टली आपसे बात कर लूँगा, आपका जो भी मन में क्वारी है आपके ब्रांच को लेकर। हो सके बहुत सारे बच्चों को मालूम नहीं होता कि क्या कौन सा ब्रांच ले, तो सिविल का क्या अच्छाई मैं बताऊंगा, क्या बुराई बताऊंगा, मैकेनिकल का क्या अच्छाई, मतलब हम जो ब्रांच बताएं आप सभी को अभी civil, mechanical, electrical, mining, computer science engineering और ऑटोमोबाइल, इसका मैं अच्छाई और बुराई दोनों बताऊंगा, जो मैं खुलकर यूट्यूब में तो नहीं कहने वाला हूँ।
अगर आप Addmission चाहते हो प्राइवेट में किसी एक अच्छे कॉलेज में, प्राइवेट नहीं सेमी गवर्नमेंट में डायरेक्टली Addmission चाहते हो, तो उस कंडीशन में मैं आपसे जब बात करूंगा उसके बाद मैं वहाँ पर बताऊंगा आपको। उसके बाद में अगर आप किसी ब्रांच को चूज़ कर लेते हो, फॉर एग्जांपल सिविल को, हमको भैया यहाँ Addmission चाहिए, क्या गारंटी कि प्लेसमेंट मिलेगा, तो मैं अपने वीडियो में हमेशा कहूँगा, वीडियो कभी मैं हाइड नहीं करता हूँ, हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट मैं दिलवाऊँगा, चाहे आप किसी भी ब्रांच में क्यों ना हो, केवल माइनिंग को छोड़ के। माइनिंग वाले ब्रांच में क्या होगा कि हंड्रेड परसेंट गारंटी कि उनको P D P T training दिलवा दूंगा, क्योंकि माइनिंग में क्या प्राइवेट में कहीं जॉब मिलता नहीं, मिलेगा मेटल माइंस में मिलेगा, आप करिएगा खुद नहीं, दिलवा तो मैं वहाँ भी दूंगा, बट आप बोलिएगा हमको कॉल में ट्रेनिंग दिलवा दीजिए, तो मैं यहाँ दिलवा दूंगा। अब बात कर लेते हैं फ़ीस के बारे में, तो जो फ़ी मैं बता रहा हूँ वो फ़ी सबके लिए कॉमन नहीं है। सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, उसके बाद में ये सब ब्रांच में क्या है कि आपका पैंतालीस हज़ार सालाना फ़ी लगेगा। इसको आप डिवाइड कर सकते हो सेमेस्टर के हिसाब से, मतलब एक सेमेस्टर में साढ़े बाईस हज़ार रुपये आपको देना होगा, साढ़े बाईस हज़ार रुपये एक सेमेस्टर में आपको देना होगा पर सेमेस्टर, ठीक है। छः छः महीने में आपको ये फ़ी पेमेंट करना होगा, ये कॉलेज का फ़ी हुआ। इसके अलावा किसी भी तरह के हमारे थ्रू जाने पे, Nanhi education का इतना नाम हो चुका कि हमारे थ्रू जाने पे आपको किसी भी तरह का एडमिशन चार्ज नहीं देना पड़ेगा, फ्री एडमिशन्स होगा, एडमिशन चार्ज नहीं देना पड़ेगा, केवल आपको सेमेस्टर का जो फ़ी मैं बताया हूँ साढ़े बाईस हज़ार छः छः महीना पे वो देना होगा। इसके अलावा जब जब आप सभी का एग्जामिनेशन होगा, एग्ज़ाम फॉर्म क्या होता है कि वो चाहे बच्चे सरकारी में पढ़ रहे हो काउंसलिंग के थ्रू, सेमी में पढ़ रहे हो, प्राइवेट में पढ़ रहे हो, सबका exam same date same day में होता है, सबके लिए सेम फॉर्म आता है, सबको सेम पैसा भरना पड़ता है फॉर्म के लिए। अब वो पैसा कॉलेज में नहीं देना पड़ता, बल्कि आपको देना पड़ता है अपने यूनिवर्सिटी को, तो वो देना पड़ेगा अलग से जो एक्स्ट्रा खर्चा आपको मैं बता दे रहा हूँ स्टार्टिंग में कि साढ़े बाईस हज़ार रुपये सिर्फ कॉलेज आपसे लेगा, आपको पढ़ाएगा और एग्ज़ाम का फ़ी आपको देना पड़ेगा यूनिवर्सिटी को, जो सबके लिए कॉमन होता है, लगभग हज़ार दो हज़ार के बीच में ये रेंज करता है। ये हो गया। बात करता हूँ अगर ऑटोमोबाइल, ऑटोमोबाइल के लिए या फिर सीएससी के लिए, सीएससी के लिए तो इसमें लगभग आपका फोर्टी थाउजेंड सालाना में हो जाएगा, मतलब बीस हज़ार रुपये सेमेस्टर में हो जाएगा। इसमें भी प्लेसमेंट आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगी। बात करता हूँ माइनिंग का, तो माइनिंग के पूरे झारखंड टोटल अगर छः कॉलेज है, तीन सरकारी है, तीन सेमी, इसके बारे में बाकायदा हम पहले बता चुके हैं। तो माइनिंग वाले ब्रांच में लगभग कम से कम फीस जो होता है झारखंड में वो होता है आपका पचपन हज़ार रुपये सालाना, और इसका फ़ी ईयरली लगता है, मतलब इसमें सेमेस्टर एग्ज़ाम नहीं होता। झारखंड में माइनिंग का एग्ज़ाम ईयरली होता है, इसका इतना फ़ी है। बट हमारे थ्रू जाने में किसी भी कॉलेज में, चाहे वो कोई भी कॉलेज सेमी का क्यों ना हो, डायरेक्टली आपका फ़ी हो जाएगा पचास हज़ार में। और और प्रयास करेंगे अगर किसी आप रिजर्वेशन से बिलोंग करते होंगे, आपके पास आपके फादर या मदर का ई डब्ल्यू ए सर्टिफिकेट बना होगा या फिर इनकम सर्टिफिकेट कम पैसों का, आपका गार्जियन ड्यूटी नहीं करते, मतलब सब चीज़ को मैं लगाते हुए अगर करूँगा तो लगभग आपका forty five to forty eight thousand yearly आपका आराम से एडमिशन्स हो जाएगा।
साथ में क्या कि माइनिंग के बच्चों को मेरे तरफ से फुल सपोर्ट रहेगा, और ऐसा नहीं कि केवल Addmission समय, Addmission से लेके पूरे डिप्लोमा पढ़ाई के दौरान और पीडीपीटी मिलने के दौरान, यहाँ तक मैं आपका साथ दूँगा, क्योंकि मैं इसी ट्रेड से बिलोंग करता हूँ। आज मैं पीडीपीटी कर रहा हूँ। मेरा क्या पहले का पास्ट रहा, मेरा क्या रिजल्ट रहा, मैं किस तरह से पढ़ाई किया, सब चीज़ मेरे चैनल पर अपलोडेड है पब्लिकली, आप चेकआउट कर सकते हो। तो अगर आपको पढ़ने का मन है तो आप यहाँ पढ़ सकते हो। साथ में क्या हॉस्टल फ़ी, देखिए हॉस्टल कंपलसरी नहीं होता, ये बच्चों पे डिपेंड करता है कि बच्चा क्या चाहता है। अगर बच्चा को लगता है कि वो खुद से खाना पीना बनाकर डेली क्लासेस को कर सकता है तो बाहर में रूम ले सकता है। अगर लगता है कि नहीं हमको बना बनाया सब चीज़ चाहिए, सुविधा चाहिए ताकि मैं कॉलेज को क्लासेस को सिर्फ टेंशन लूँ, क्लासेस को करूँ और घर में अगर रूम में पढ़ाई करूँ, तो उस कंडीशन में हॉस्टल का जो पैसा है तीन तीन महीना का, क्योंकि क्वार्टरली लगता है हॉस्टल, तो ग्यारह हज़ार रुपये हैं। ग्यारह हज़ार रुपये क्या है, तीन तीन महीना का फ़ी। अगर ये बढ़ेगा तो सभी के लिए बढ़ेगा, ग्यारह से अगर होगा तो बारह हो सकता है, क्योंकि महंगाई बढ़ रहा है तो बारह हज़ार हो सकता है, बट अभी तक ग्यारह हज़ार में ही Addmission हो रहा है हॉस्टल में। तीन महीना का ग्यारह हज़ार रुपये देना है हॉस्टल का, ये क्वार्टरली जमा करना, मतलब साल में कितना हो गया, फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ हो गया। अगर आपको लगता है कि आप कॉलेज फ़ी को एफर्ट कर पाइए, अगर हॉस्टल फ़ी को नहीं, तो आप इसके लिए बाहर में भी रूम ले सकते हो। हर एक पॉलीटेक्निक कॉलेज के बाहर में लगभग पचास से सौ को घर ऐसा होता ही है जहाँ पर आपको रेंट में रूम मिल जाएगा, मेस मिल जाएगा, खुद से बना सकते हो, खा सकते हो कहीं बाहर में, और पैसा को बचा सकते हो। ये डिपेंड है बच्चों के ऊपर कि वो क्या चाहता है। अगर कष्ट को झेल कर केवल पढ़ना चाहता है तो फिर आप बाहर से भी लेकर पढ़ सकते हो। अगर आपके पास पैसा, आप चाहते हो कि कष्ट नहीं झेले, पढ़ाई भी करो, आराम भी करे, उस कंडीशन में हॉस्टल में रह सकते हो, ठीक है। तो ये हॉस्टल डिपेंड है बच्चों के ऊपर, रहना है कि नहीं रहना। बट हाँ, कॉलेज का जो फ़ी है वो बता चुका हूँ, सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल के लिए सालाना फोर्टी फाइव के लगेगा, सी एस के लिए और साथ में ऑटोमोबाइल के लिए लगेगा आपका फोर्टी के सालाना लगेगा। और माइनिंग के लिए लगभग क्या होगा कि पचास फ़ी है जनरल के लिए। अगर पैसा तो दीजिए, अगर आपको भी दिक्कत है तो मैं बात करवा के इसको भी मैं फोर्टी फाइव तक में लेकर आ जाऊंगा, ठीक है। और इसके लिए क्या करना पड़ेगा, बस आपको एक फॉर्म को भरना पड़ेगा ताकि आपका डिटेल्स डाटा मेरे पास आ सके। और उस, उसके बाद मैं आपसे पर्सनली बात भी करूँगा, आपका हर एक क्वारी को मैं दूर करूँगा। उसके बाद में क्या होगा, क्वारी को दूर कर दिया, आपको लगेगा फिर अपने आप गार्जियन से बात कीजिएगा, फिर आपके गार्जियन से मैं दोबारा से बात करूंगा, उनको भी समझाऊंगा सेम बातों को, ताकि आपके द्वारा कही गई बातों को और मेरे द्वारा कही गई बातों को वो समझे, समझने में वो डिसाइड करें कि हाँ तुम Addmission करवा लो। उसके बाद मैं एक दिन के लिए आपका कॉलेज में इंस्पेक्शन के लिए मैं विजिट करवाऊँगा। कॉलेज में क्या करूँगा, मैं विजिट करवाऊंगा कि भाई आप जो बातें को सुने, जो बातें मैंने कहा वो सही है कि गलत है, लेबोरेटरी कैसा है, हॉस्टल कैसा है, मेस कैसा है, क्लासेस कैसा है, लैब्स है कि नहीं, सबको मैं आपको विजुअली प्रूफ के साथ में दिखाऊंगा। उसके बाद में अगर आप सब लगेगा कि जो मैं बातें बताया, कहा, जो चीज़ देखा आपने अपने आंखों से, वो सब चीज़ सही है, तब आप Addmission के लिए आगे आइएगा, तब Addmission करवाइएगा। और अगर आपको विजिट में सिर्फ जाना है कि आप चाहते हो कि डायरेक्टली वहाँ जाकर देखना चाहते हैं, तो उसके लिए मैं आपसे सिर्फ मात्र हज़ार रुपये का चार्ज लूँगा, क्योंकि आपके लिए समय निकाल कर मैं अपना खुद का भाड़ा खर्च नहीं कर पाऊँगा आपको लेकर जाने आने में। साथ में कि एक दिन जब किसी के पास साथ में जाएँ किसी कॉलेज में विजिट करने के लिए, तो वहाँ आने जाने में खर्चा मेरा खुद का भी होगा, प्लस मुझे तीन टाइम चार टाइम बाहर खाना भी खाना पड़ेगा। इसलिए मैं हज़ार रुपये लूँगा विजिटिंग के लिए। ये नियम है, चाहे बच्चा एडमिशन ले या फिर नहीं ले, हज़ार रुपये पेमेंट लेंगे तभी हम उसके लिए समय निकाल कर हम उसके लिए कॉलेज जाएंगे, उसको लेकर उसके पेरेंट्स को लेकर जाएंगे। हज़ार रुपये विजिटिंग का, इससे क्या होगा, आपको हर एक बात समझ में आ जाएगा। और टेक्निकल लाइन्स में हज़ार रुपये दे के कुछ चीज़ को जानना is better than कि कुछ ना जान के आप मुझे एडमिशन कहीं करवा लेना। बात कर लेते हैं फॉर्म्स के बारे में। तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिखेगा फॉर्म का, उस लिंक पर बेसिकली क्लिक कीजिएगा। जैसे क्लिक कीजिएगा क्या खुल कर आएगा मैं दिखा देता हूँ। जैसे लिंक पर क्लिक कीजिएगा आप खुल के यहाँ जाएगा admission in best polytechnic college admission through Nanhi education. इस पर आने के बाद इसको थोड़ा स्क्रॉल कीजिएगा तो नीचे का ऑप्शन खुल कर आएगा फॉर्म के बारे में। यहाँ लिखा हुआ फ्री रजिस्ट्रेशन, इस पर बेसिकली क्लिक करें। जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपको अपना नाम लिखना है या फुल नेम, तो इसके बाद में आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहा, आप मैट्रिक से हो, इंटर साइंस से हो, कॉमर्स आर्ट्स से, मतलब लास्ट पढ़ाई आपने क्या किया, आईटीआई किया है या फिर अदर किया। अगर वोकेशनल भी किए होंगे तो वो अदर में क्लिक कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर लिखना आपको अपना मोबाइल नंबर जिसमें मैं आपसे बात कर सकूं, आपका ऑफिशियल ईमेल आईडी, आपका एड्रेस क्या है और किस ब्रांच में आपको इंटरेस्ट है, electrical, mechanical, civil, computer science या माइनिंग या ऑटोमोबाइल, आपको इसमें क्लिक कर देना है। साथ में क्या कि आप किससे बिलोंग करते हो, जनरल हो, बी सी वन हो, बी सी टू हो, एस सी हो, एस टी हो, अदर हो, इसमें क्लिक कीजिएगा। अगर आप गरीब छात्र हो, अगर आप बी सी एजुकेशन में आते हो, B C one, B C two, S C, S T से, तो आपको मैं प्रयास भी करूँगा कि आपको E-Kalyan छात्रवृत्ति से सालाना कुछ पैसा मिल जाए ताकि आपका जो फाइनेंशियल सपोर्ट है वो भी हो सके और आप पढ़ाई को बरकरार रख सकें। अगर जनरल से हो गए तो इसके लिए झारखंड सरकार नियम नहीं निकाला है, जब नियम निकालेगा तो आपको भी मिलेगा। ये फॉर्म को बेसिकली क्लिक करके भरना, जैसे ही इस फॉर्म को आप क्लिक करके भर देते हो, जैसे ही आप फॉर्म को भर देते हो फिर आपको हम 24 घंटा के अंदर, फोर, ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर में कॉल करेंगे, आपसे बात करेंगे, आपका हर डाउट को क्लियर करेंगे। फिर उसके बाद में आपसे मैं विजिटिंग का टाइम पूछ लूँगा कि आप कब विजिट करना चाहते हैं कॉलेज में। और ये मान चलिए कि सैटरडे या फिर संडे, इसी दिन मैं फ्री रहूँगा, क्योंकि संडे को रेस्ट रहता है मेरा खुद का जो ट्रेनिंग कर रहा हूँ उससे, और शनिवार को मैं क्लास अपना ड्यूटी को करके आ सकता हूँ आपके लिए सेकंड हाफ में। तो ये दो दिन में आपको सेट करना है। तो इस वीडियो को शेयर कीजिए, अगर आपको लगता है कि जाना चाहिए तो जल्दी कीजिए, क्योंकि सीट लिमिटेड है, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा सीट है। जितने भी कॉलेज में सीट मुझे मिला है फॉर एडमिशन के लिए वो केवल चालीस सीट्स है, जिसमें मुझे इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल, सी एस सबको मिला कर मिला है। और बीस जून के बाद में ये सारा सीट खत्म हो जाएगा और माइनिंग का तो बेसिकली पंद्रह सोलह जून के बाद ख़त्म हो जाएगा। तो सीट को पहले से आप सेट कर सकते हो, बुक कर सकते हो, साथ में कॉलेज जा सकते हो। तो जो भी करना है इस वीडियो को देखने के बाद में अपने गार्जियन को बताइए, समझाइए, अगर लगता है तो हमसे बात करवाइए, उसके लिए फॉर्म को भरिए, मैं खुद कॉल कर लूँगा, बात करवा दीजिएगा। साथ में क्या अपने गार्जियन को फ़ी के बारे में समझाना, इस वीडियो को शेयर करके उनको भी दिखा सकते हो। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं किसी और वीडियोज़ में।